यस, तो स्टूडेंट्स एक अपन बड़ी इंपॉर्टेंट सी कैलकुलेशन यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। तो ये चार्ट बिल्कुल इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। जो भी बच्चे JEE Mains, ठीक है, अभी दे रहे हैं, या फिर जो भी नेक्स्ट एडवांस देने वाले हैं, या जो भी बच्चे NEET के स्टूडेंट्स हैं। और यहाँ पे अपन बहुत ही स्मॉल स्मॉल आपके गोल्डन कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। इसका क्विक रिवीजन अपन ले रहे हैं, जहाँ पे बच्चे अक्सर गलतियाँ करते हैं और चीज़ों को भूल जाते हैं। तो बच्चों हमारे पास यहाँ पे गिवन है PV equal to nRT, ideal gas equation, जहाँ से अपन गैस कांस्टेंट लिख सकते हैं कि बच्चों R equal to PV divide by N into T, ठीक है। इसी से अपन ने इसको लिखा हुआ है। नेक्स्ट उसके बाद यहाँ से हम लोग बात करेंगे कि आ, किस तरीके से at NTP volume of one mole of ideal gas it is equal to 22.4 litre. अपन ने पहले के गोल्डन कॉन्सेप्ट्स के अंदर तो हमने volume of one mole of ideal gas NTP, STP, STP भी डिफाइन किया था। तो एनटीपी बच्चों कितना था 22.4 लीटर, इसको आपको ध्यान रखना है। कभी भी किसी भी न्यूमेरिकल के अंदर एनटीपी की बात करेगा आपको ध्यान रखना है कि टेम्परेचर मस्ट बी 273 केल्विन वहां पर रहेगा, प्रेशर आपका 1 एटीएम, बाकी नंबर ऑफ मोल्स कितना होगा 1 होगा। जब अपन इसे रखते हैं और आर गैस कांस्टेंट की वैल्यू पुट करते हैं तो उस केस में आपका आंसर हमेशा कितना आएगा 22.4 लीटर। वो किसी भी टाइप की गैस हो, कोई भी गैस हो, बट एनटीपी पे है तो उसका वॉल्यूम हमेशा कितना होगा 22.4 लीटर। तो हमने बच्चों यहाँ पे कुछ टर्म्स लिए हैं, pressure, volume, pressure, volume, number of moles, temperature और आर गैस कांस्टेंट। तो उसकी वैल्यूज के बारे में अपन बात करेंगे, है ना, value of R with units. तो अगर प्रेशर अपन ने 1 एटीएम लिया तो बच्चों वहाँ पे वॉल्यूम अपन ने 22.4 लीटर लिया और volume is 1 mole, sorry, number of moles 1 mole, temperature 273 kelvin. तो आर जो है, आर है आपका PV divide by N into T. अपन सारी वैल्यू जहाँ पे पुट करते हैं, ठीक है, तो उस केस में आर की वैल्यू आती है 0.082। इट इज लीटर एटीएम। बच्चों लीटर एटीएम किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एनर्जी को, जो अपन ने पहले के सेशन में इसको डिफाइन किया हुआ है। बाकी मोल इनवर्स, केल्विन इनवर्स। तो फर्स्ट ये आपको इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है ना इसके रिलेशन को। बच्चे अक्सर ये कांस्टेंट की वैल्यूज को भूल जाते हैं और चीजों को भूल जाते हैं और वहां पे ही क्वेश्चंस गलत होते हैं, ठीक है। आपको फॉर्मूला याद है, सब कुछ है, तो बस ये कांस्टेंट के रिप्रेजेंटेशन याद नहीं है तो फिर कोई मतलब नहीं, वहां पे क्वेश्चंस गलत होने वाला है, ठीक। नेक्स्ट अपन बात करेंगे, अगर बच्चों प्रेशर 1 एटीएम है, 1 एटीएम को लिखा है अपन ने डाइन सेंटीमीटर इनवर्स स्क्वायर के साथ, वो आता है one point zero one three into ten raise to six. और जो वॉल्यूम लिया है अपन ने वो सेंटीमीटर क्यूब में ले रखा है, मोल्स आपका 1 मोल लिया है, टेम्परेचर इज 273 केल्विन। तो आर की आर की वैल्यू बच्चों निकालनी है तो सारी कैलकुलेशन में अपन यहाँ पे फॉर्मूले वैल्यू पुट करते हैं तो आंसर निकल के आता है eight point three one four into ten raise to seven erg mole inverse kelvin inverse. जो अर्ग दे रखा है वो एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो जो सेकंड पॉइंट है ये भी हमारे एडवांस के स्टूडेंट्स जो भी एग्जाम देने जाएंगे वो उनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, प्लीज इसको ध्यान रखना है, ठीक है।
ये कांस्टेंट को। इसी तरीके से अगर आपके जो प्रेशर है, अगर बेटा उसको मैं वन एटीएम को लिख रहा हूँ in terms of newton metre square pascal में 1.013 10 टू फाइव अभी अपने डिफाइन किया था। वॉल्यूम बच्चों लिया अपन मीटर क्यूब में 22.4 point four into ten to minus three metre cube. Mole आपका वन मोल कांस्टेंट रहेगा, ठीक है, बिकॉज वन मोल गैस की अपन बात कर रहे हैं, टेम्परेचर ऑल्सो कांस्टेंट, तो टेम्परेचर मोल तो कांस्टेंट रहेगा ही, बिकॉज हर किसी आर की जब वैल्यूज आती है उसमें यूनिट्स में आपको मोल इनवर्स केल्विन इनवर्स तो हर जगह आपको देखने को मिलेगा ही। सिर्फ चेंज क्या होगा एनर्जी का पैरामीटर, बिकॉज एनर्जी किस पे डिपेंड कर रही है बच्चों, प्रेशर और वॉल्यूम के मल्टीप्लीकेशन पे, इसलिए अपन प्रेशर और वॉल्यूम की वैल्यूज को चेंज कर रहे हैं और आर की वैल्यू आपकी चेंज हो रही है। तो यहाँ पे आंसर निकल के आता है 8.314 joule mole inverse kelvin inverse. इसी तरीके से मैं प्रेशर को 760 टॉर लेता हूँ एंड यहाँ पे मैं 22.4 डेसीमीटर क्यूब लेता हूँ, मोल आपका 1 मोल, टेम्परेचर 273 केल्विन, तो आर की वैल्यू बच्चों आती है 62.36, it is decimetre cube torr mole inverse kelvin inverse, ठीक है। तो ये कैलकुलेशन करने को भी आ सकता है, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। इसी तरीके से अगर वन एटीएम अगर बच्चों यहाँ पे लिया इन टर्म्स ऑफ पास्कल और किलो पास्कल, तो उस केस में आपका वॉल्यूम अपन लिया 22.4 10 टू थ्री एम एल और बाकी मोल्स आपका 1 मोल एंड टेम्परेचर 273 केल्विन। तो यहाँ से यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की जो वैल्यू आती है बच्चों it is 8314 kilo pascal and M L दे रखा millilitre mole inverse kelvin inverse, ठीक है। तो यहाँ पे प्रेशर और वॉल्यूम की वैल्यूज अपन प्रेशर और वॉल्यूम की वैल्यू पुट करेंगे एनटीपी पे, ठीक है। तो डिफरेंट यूनिट्स में जो आर की वैल्यू डिफरेंट यूनिट्स में आपको देखने को मिलेगी। तो आर की वैल्यू एग्जैक्टली किस पे डिपेंड कर रही है, तो units of P and units of volume, ठीक है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट सा पॉइंट फिनिश हुआ है। Thank you, thanks for watching. अपन बात करेंगे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट कुछ टाइम के बाद, जल्दी से।